कॉली स्वाडी ड्रॉपिंग वो भी दो टावल के साथ जैसे कि आप यहां पे देख सकते हो तो सबसे पहले आपको दो सेम टो सेम कलर का टावल यहां पे लेना है जैसे कि आप यहां पे देख सकते हो और दोनों को आपको यहां पे बीच में गांट कर देना है तो मैंने यहां पे अल्रेडी उसको नौट कर दिया है और नौट वाल कि उसका एक ही पाट को हमें यहां पर ऊपर की तरफ उठा के उसको अंदर की तरफ उसको टेक्यंग कर देना है भिलकुल सेंटी शुन आपको ऑपोजेट को करना है का मुझे तो दोनों साइट को मैंने यहां पे टकिंग कर दिया है और पीछे वाला साइट आप यहां पे देख सकते हों कहीं पे भी कोई भी ग्याब हमें यहां पे नेजर नहीं आ रहा है तो भेना बहुती इंट्रेस्टिंग बात उसके बाद आपको एक साइट को पकड़के आपको सबसे पहरे तो अपने हाथों से उसको सेट करना है अच्छी तरिके से उसके बाद आपको उसको ऑपोजिट साइट पे लेके जाना है फिर आपको यहां पे टकिंग करना है बैक साइड के एरिया पे करना मैं यहां पे उसको बैक साइड पे टकिंग कर रहे हूं और कि यहां पे फेब्रिक रहता हे आपको पूरा का पूरा यहां पे टकिंग नहीं करना है क्योंकि इतना ज्यादा फेब्रिक अंदर के तरफ नहीं हो सकता है तो जैसे कि आप यहां पे देख सकते हो जितना यहां पे बज़ गया था उसको आपको opposite side पे घुमाते हुए आपको यहां पे front side के area पे tucking कर देना है बिल्कुल opposite side पे घुमाना है उसके बाद हम यहां पे opposite side को भी बिल्कुल same to same यहां पे करेंगे पर उससे थोड़ा सा यहां पे different होगा सबसे पहले आपको एक बार उसको घुमाने के बाद आपको क्या करना है फिर से उसको दुबारा front side के area पे लेके आ जाना है जैसे कि आप यहां पे देख सकते हो और दूसरे हाद से आपको उसको टाइटली पकरना है नहीं तो यह बीच बीच में लूज हो जाएगा उसके बद आपको opposite side पे उसको लेके चले जाना है बिल्कुल back side पे और उसको टेकिंग कर दे रहा है जैसे कि आप यहां पे देख सकते हो तो यह है इस वीडियो का final look जो कि आप यहां पे देख सकते हो जिसको मैंने यहां पे blouse के साथ डिजाइन किया है तो यह वाला वीडियो आपको कैसा लगा कॉमेंट करके जरूर बताना और इंस्टाग्राम पे मुझे जरूर शे फॉलो कर देना तब तक के लिए रहती हूँ बाबाई